स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो Rocket Monday में। आज हम लोग बात करेंगे ब्लू इंजन नंबर 4 यानी BE फोर के बारे में। तो आइए समझते हैं। तो सब ब्लू इंजन को समझने से पहले आपको blue origin को समझना पड़ेगा। तो blue origin एक थोड़ी पुरानी कंपनी है, 8 सितंबर 2000 को फाउंड किया गया था। तो ये समझिए कि Jeff Bezos के द्वारा बनाया गया कंपनी है और इसमें इस समय 3500 एम्प्लॉई है। इसी से आपको थोड़ा अंदाजा पड़ जाना चाहिए कि स्पेस कंपनी में कितने लोग लगते हैं। ये, अ, मतलब स्पेसएक्स से एक साल पुराना है। स्पेसएक्स अभी समझिए 20 ईयर्स का है और, अ, blue origin 21 ईयर्स का है, एक ईयर का हेड स्टार्ट है। लेकिन बात है ये टेक्निकली बहुत गंदा फेल हुए क्योंकि स्पेसएक्स ऑलमोस्ट वही चीज़ है और ऑलमोस्ट स्पेसएक्स से ज़्यादा पैसा Jeff Bezos के पास था, है और रहेगा। अ, तो हिसाब यह कि ये अभी तक सिर्फ सब ऑर्बिटल पहुंचा है। मतलब ये बात बहुत सही है कि ये मतलब, अ, सब ऑर्बिटल क्लेम किए और ये देखिए कि ब्लू, अ, वर्जिन गैलेक्टिक के कंपेयर में देखेंगे अब सबको लग रहा है वर्जिन गैलेक्टिक ने वो जो एक ज़बरदस्ती का कर दिया था कि ताकि उनका नाम हट ना जाए, क्योंकि ये एक्चुअली, अ, कार्बन लाइन क्रॉस कर रहा है, प्लस ज़्यादा रिलायबली बार बार फटाफट लॉन्च हो रही है। इसका चौ-, चौथा लॉन्च हो चुका है, पांचवा पे बात चल रहा है। तो ये समझना ज़रूरी है कि, अ, वर्जिन गैलेक्टिक क्लेम तो कर दिया, फर्स्ट तो बन गया, लेकिन टिक नहीं पाया, ये गए टिक गए। तो ये मतलब ऐसा नहीं कि ज़ीरो है, ये काफ़ी बड़ी बात है। और काफ़ी लोग कहते हैं इन लोगों को एस्ट्रोनॉट का विंग नहीं देना चाहिए। यही चीज़ जिस, अ, एलन शेपर्ड के टाइम में अगर आप बात करते तो इसके लिए नासा ऊपर पहुंचा देता आपको कि भैया इस तरह का स्टे-, स्टेट सीक्रेट आप कहाँ से ले आ रहे हो, क्योंकि ये आज हमें नॉर्मल लग रहा है लेकिन ये बहुत बड़ी बात है। तो ऐसा नहीं है कुछ नहीं अचीव किया, लेकिन सब ऑर्बिटल पे क्यों रुक गए। और यहाँ पे समझिए कि इनका था कि न्यू शेपर्ड जो बनाएंगे और वो स-, अ, सब ऑर्बिटल टूरिज्म करेगा, ये कर रहा है, बल्ले बल्ले काम कर रहा है। फिर न्यू ग्लेन बनाएंगे जो ऑर्बिटल करेगा, जैसे कि फाल्कन 9 है, और न्यू, अ, ग्लेन समझिए फाल्कन 9 का सारा गलती से, अ, सुधार के बेटर बनाया। मतलब एक्चुअली उसका डे वन से Design बेटर था क्योंकि उनको पता था कि डायमीटर बड़ा रखना होगा। और यहाँ पे देखिएगा स्पेसएक्स का पॉकेट उतना नहीं था, इसीलिए रॉकेट बहुत पतला बनाए थे। तो सबसे बड़ा घूम फिर के साइड इफेक्ट बार बार आता है स्पेसएक्स के साथ कि भैया उनका फेयरिंग छोटा है, घूम फिर के फेयरिंग छोटा है। 80% लॉन्चेस में काम दिक्कत नहीं होता, इसीलिए स्पेसएक्स इतना सक्सेसफुल है कि वो 80% को पूरा, अ, मार्केट एफिशिएंसी कर लिया, कि डोमिनेट कर दिया, भैया आप लोग आओ ही नहीं, कंपीट ही ना करो, हम संभाल लेंगे। लेकिन जहां पे भी होता है कि बड़ा फेयरिंग चाहिए, बार बार वो फ्लॉप हो जाते हैं। तो Blue Origin मतलब अपना Design में न्यू ग्लेन के में बड़ा फेयरिंग पे फोकस कर रहे थे। लेकिन ये थोड़ा हैरानी वाली बात है कि इतना बड़ा बैंक बैलेंस होने के बाद भी आप सिर्फ सब ऑर्बिटल पहुंचे, जबकि दूसरी कंपनी जो ऑलमोस्ट आपके जैसे पे चल रही थी वो आई चली गई, वो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पे डॉक कर चुका है, ह्यूमन रेटेड सिस्टम बना चुका है, एस्ट्रोनॉट्स को रेगुलर ले जा रहा है और, अ, मतलब, अ, प्राइवेट एस्ट्रोनॉट्स को मतलब वो पूरा ऑर्बिट पे कई दिन रख सकते हैं। तो बहुत अंतर है दोनों का, स्पेसएक्स और Blue Origin का। तो Blue Origin का जो सबसे बड़ा, अ, मतलब समझिए वर्क हॉर्स बन रहा है वो है BE फोर। तो BE फोर से जितने पहले सब आए थे वो सब छोटे रॉकेट है, जैसे कि इनका जो इंजन लगाया जा रहा है पुराने सिस्टम में जिसके तरह से हॉप कर रहे हैं सब ऑर्बिटल हॉप, वो इंजन बहुत अच्छा है क्योंकि वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन पे चलता है, बहुत आसानी से रीयूज़ होता है, बूम बम बड़ीम ऑलमोस्ट कभी नहीं हुआ है। और उसका सबसे अच्छा बात है बहुत गंदा डीप थ्रॉटल जाता है, यानी कि वो 20% तक थ्रॉटल कर सकता है अपने आप को। इसीलिए आप देखेंगे फाल्कन 9 आता है सुसाइड बर्न करता है कि मतलब बस चालू करो इंजन रोक दो, क्योंकि उसके साथ आपका थ्रॉटल ही नहीं है, उतना नीचे वो जाएगा ही नहीं। जबकि एक इंजन पे सब ऑर्बिटल आराम से आके हवर कर लेता है क्योंकि थ्रॉटल उतना नीचे तक ये उतार सकते हैं।
ये मतलब अच्छी बात है, एज ए इंजीनियरिंग अकॉम्प्लिशमेंट बम बम उन्होंने काम किया। तो BE फोर में वो सारे technology जो सीखा, एक्सपीरियंस आया, उसको जोड़ के वर्क हॉर्स ये बनाना चाह रहे थे। और शुरू का मैं आइडिया ये था कि सिर्फ और सिर्फ न्यू ग्लेन में इस्तेमाल करेंगे, ना कि वल्कन में। ये इस पर काम स्टार्ट किया गया था 2011 में, लेकिन फिर ULA और मतलब समझिए ये सब बिहाइंड द सीन्स बात होता है जो आप और हम नहीं देखते, लेकिन बैकग्राउंड में बात चलते रहता है। तो बिहाइंड द सीन्स बात हो रहा था कि 2014 में ULA अनाउंस करता है कि अब हम इसे इस्तेमाल करेंगे। और उस टाइम blue origin की तरफ से कहा गया था कि BE four would be ready for flight by 2017। मतलब ये सेल किया गया ULA को। ULA और blue origin साथ में आए, पार्टनरशिप हुआ, 2011 से काम चल रहा था और कहा गया कि 2017 तक में डिलीवरी हो जाएगा। और टारगेट था कि ये 240 टन, जो कि रैप्टर से थोड़ा ज़्यादा है, और ईजी रीयूजेबिलिटी पर रहेगा। और इसका दाम कम रखने के लिए ये मीथेन की जगह LNG इस्तेमाल करेंगे। आगे समझते हैं तो इसका Design कैसा है। तो इसका Design है oxygen rich staged combustion cycle. आप जनरली फ्यूल रिच करना uh, चाहते हो वो भी कर सकते हो, उसका फ़ायदा और नुकसान दोनों है। जैसे कि अगर आप किरोसिन से फ्यूल रिच करके आप चला रहे हो, इंजन को कूलिंग के लिए आप किरोसिन का इस्तेमाल कर रहे हो, Problem है किरोसिन ये हो जाएगा, गंक अप हो जाएगा, यानी कि वो चिपकने लगेगा, सुट्ट बन जाएगा। और ये मर्लिन के साथ सबसे बड़ा समस्या है फाल्कन 9 के साथ। आप देखे होंगे फाल्कन 9 जब भी जाता है, ब्रांड न्यू फाल्कन है, चकाचक वाइट है, लेकिन जैसे लैंड करता है वो काला हो जाता है। काला कहाँ से हो रहा है? बात वही है, इंजन से सुट बहुत बन रहा है, इसीलिए वो इंजन का अपर लिमिट है जितना बार आप यूज़ कर सकते हो। वो कचरा अंदर से डिस्ट्रॉय कर रहा है, उसको बार बार साफ करना, बार बार ये करना बहुत दिक्कत है। तो साफ आप कैसे करोगे? ईंधन अच्छा करो। तो यहाँ पे लिक्विफाइड नेचुरल गैस का इस्तेमाल करेंगे, LNG। तो LNG का क्यों करेंगे? बात ये समझिए कि आइडियली मीथेन परफेक्ट है, लेकिन मीथेन, रॉ मीथेन एक्वायर करना कि सिर्फ CH4 हो आपके लिक्विड टैंक में, मतलब 99% प्योरिटी के साथ, ये थोड़ा महंगा पड़ता है। जैसे कि किरोसिन सस्ता है, लेकिन RP1 बहुत महंगा है, क्योंकि उसको फिल्टर करते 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 उतना ले जाने में बहुत दाम बढ़ जाता है। मतलब एक चीज़ आपको मान लीजिए सौ रुपये लीटर मिलेगा, दूसरा आपको पाँच हज़ार रुपये लीटर मिलेगा, इतना बड़ा दाम का अंतर आ जाता है। तो LNG सस्ता है, LNG से ही पूरी दुनिया का गैस ट्रांसपोर्ट है। जैसे आप देखते हैं रशिया बेच रहा है, क्या बेच रहा है? वो LNG बेचता है, मतलब उसके कंटेनर शिप्स जो निकलते हैं उसमें LNG रहता है। तो LNG आप सीधा खरीद सकते हैं। तो LNG पे ये चलाएंगे तो उसको फिल्टर नहीं करेंगे कि LNG में जनरली मेजॉरिटी मीथेन ही होता है, लेकिन इथेन और ब्यूटेन तक जा सकता है उसमें। आ, लेकिन इनका है कि इन्होंने टेस्टिंग किया, एनालिसिस किया कि भाई ऑलमोस्ट वो मीथेन जैसा परफॉर्मेंस दे रहा है, मतलब उतना फर्क नहीं आ रहा है कि जस्टिफाई करे एक्स्ट्रा फ्यूल कॉस्ट। तो उन्होंने बोला लिक्विफाइड नेचुरल गैस करेंगे और लिक्विड ऑक्सीजन का काम करेंगे कूलिंग करने का। और लिक्विड ऑक्सीजन मतलब ऑक्सीजन रिच क्यों चला रहे हैं? ताकि एग्जॉस्ट प्रोडक्ट जो है वो थोड़ा हाई वेलोसिटी पे निकले। स्पेस शटल के केस में एग्जॉस्ट वेलोसिटी को बढ़ाने के लिए हाइड्रोजन रिच चलाया जाता है, यानी वो फ्यूल रिच था, ये ऑक्सीजन रिच है। और यहाँ पे सिंगल शाफ्ट Design बनाया जा रहा है, यानी कि एक टरबाइन है जिसपे आप मतलब प्री बर्नर से जला रहे हैं, और वही टरबाइन का काम है एल एन जी को पंप करना, वही टरबाइन का काम है ऑक्सीडाइजर को पंप करना, यानी कि एक रॉड दोनों को घुमाता है। तो ये क्यों Design ये चूज़ किया गया, मतलब ये Design तो मतलब स्पेस शटल में भी नहीं था। बात है कि ये Design सस्ता होता है, बहुत सारे रशियन इंजन में यही Design होता है कि एक रॉड को आप घुमा रहे हो और वही रॉड का आपका ऑक्सीडाइजर पंप कर रहा है, फ्यूल भी पंप कर रहा है। साइड इफेक्ट, अगर गलती से गलत जगह पे लीक हो गया तो ये बूम करेगा, क्योंकि आप समझ रहे हो एक ही रॉड है, मतलब रॉड के पास सील करना सबसे मुश्किल होता है, और वहाँ पे आप हाई प्रेशर मतलब गैसेस रखे हो, वो लीक अगर कर गया बूम हो जाएगा, तो थोड़ा दिक्कत है। लेकिन इसका एक साइड इफेक्ट, मतलब ये बनाना आसान कर देता है, लेकिन स्ट्रेस के मामले में कितना लोड पड़ रहा है पंप पे, बहुत ज़्यादा लोड पड़ रहा है। मैंने बताया कि रॉकेट इंजन को मतलब ज़्यादा कुछ है नहीं, वो सिर्फ फ्लाइंग टर्बो पंप है। टर्बो पंप का काम होता है कि आपको फ्लेम थ्रोअर को लेके रॉकेट इंजन में बदला जाए। तो अगर आप इसको देखते हैं टर्बो पंप्स को, तो टर्बो पंप को चलाने के लिए हॉर्स पावर में नहीं बात करना, मेगावाट्स में बात करना पड़ता है। कई मेगावाट या कई सौ मेगावाट या गीगावाट तक ही चला जाएगा। मतलब समझिए टर्बो पंप को चलाने के लिए छोटा रॉकेट लगता है जिससे टर्बो पंप चलता है। तो समझना बहुत जरूरी है, टर्बो पंप का एनर्जी रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा है। अब वहीं पे आप एक रॉड पे ऐसा कर रहे हो कि ये फ्यूल भी पंप करे, ऑक्सीडाइजर भी पंप करे, बहुत ज़्यादा टॉर्क चाहिए होगा उसके लिए, यानी कि बहुत ज़्यादा स्ट्रेस पड़ेगा। और ये इन्होंने इंजन बनाया, ये मतलब फिजिकली बनाया है, टेस्ट किया है, मतलब लेकिन टेस्टिंग में बार बार डिले हो रहा था। मतलब पहले सिर्फ थर्टी परसेंट पे टेस्ट कर रहे थे, फिर फोर्टी परसेंट, मतलब पावर लेवल धीरे धीरे बढ़ा रहे, क्योंकि ये पावरफुल बहुत ज़्यादा है। आ, मतलब ये समझिए कि रैप्टर जो है, आ, मतलब रैप्टर में थोड़ा अलग तरह का Design लिया गया है। रैप्टर में दो टर्बो पंप है जो दो अलग अलग बर्नर से चल रहा है। एक ऑक्सीजन रिच बर्नर है, एक फ्यूल रिच बर्नर है। फ्यूल रिच वाला फ्यूल को पंप कर रहा है ताकि अगर लीक भी हो तो ऑक्सीजन तो है ही नहीं, कुछ होगा नहीं, और अगर ऑक्सीडाइजर वाले साइड में ऑक्सीजन लीक हो जाए तो भी कोई दिक्कत नहीं होगा। इसीलिए वो दो अलग अलग है। तो फ़ायदा दोनों का पर मतलब शाफ्ट पे कितना हॉर्स पावर चाहिए बहुत कम है, बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन यहाँ पे बहुत बम बम थ्रस्ट चाहिए। साइड इफेक्ट बनाना आसान हो जाएगा अगर क्रैक कर लेते हैं। इसीलिए देखिए Design के तौर पे ये ज़्यादा सिंपल दिखता है। ये बना चुके हैं, टेस्ट कर चुके हैं, ये इसका Design है। तो बात है समस्या क्या हो रहा है, ये कब का ये क्लेम कर दिए, 2011 से काम कर रहे हैं, जब देखो तब ये मतलब 2017 में डिलीवरी देने वाले, तो हो क्या रहा है। तो बात ये समझिए कि इंजन बहुत ज़्यादा पावरफुल है, मतलब ये टारगेट ये कर रहा है कि ज़्यादा इंजन का नंबर ना रखें। रैप्टर केस में इंजन का नंबर बहुत ज़्यादा है, आ, लेकिन यहाँ पे वैसा नहीं करना चाह रहे थे। यहाँ चाह रहे हैं कि कम से कम इंजन में ज़्यादा कर सके, क्योंकि देख लीजिए कि वल्कन के रॉकेट के बारे में भी बात करें, सिर्फ दो इंजन है उसके बेस में, सिर्फ दो इंजन है जो उसको ऊपर ले जा सकता है। जबकि अगर इसको आप रैप्टर ये मर्लिन से कंपेयर करेंगे तो नौ मर्लिन इंजन लगता है। हाँ, सॉलिड बूस्टर उसको थोड़ा एड कर रहा है, लेकिन आप फिर भी समझ सकते हो, मतलब तीन डाल दो तो काम हो ही जाए। तो ये बहुत ज़्यादा पावर के साथ डील कर रहे हैं। इसका जब स्टार्टिंग में, और हमेशा होता है कोई भी कंपनी जो बच्ची है वही बेवकूफ़ी करेंगे, लेकिन जितने भी बड़े लोग होते हैं, एक्सपीरियंस्ड होते हैं, उनको पता रहता है आप बनाने का सोचोगे कुछ ना कुछ नुकसान होगा और फिर उसको आप सॉल्व करते चले जाते हो। तो सबसे पहला पाया कंबस्चन इंस्टेबिलिटी। ये रॉकेट इंजन का सबसे बड़ा Problem है कि जितना भी आपका प्रोपेलेंट है और ऑक्सीडाइजर है, दोनों अच्छे से जल रहा है कि नहीं। अगर वो सही से जलता है, स्मूथली जल रहा है बल्ले बल्ले, मतलब कंबस्चन चेंबर में बल्ले बल्ले, तब कोई दिक्कत नहीं, लेकिन वो कभी होता ही नहीं है। हमेशा मतलब डायनामिक्स है, वाइब्रेशंस है, मोशंस है, कुछ ना कुछ तिगड़म होता है और उससे रॉकेट बूम हो जाता है। Combustion instability F one engine के लिए सबसे बड़ा दिक्कत था। अगर आप लोग देखते होंगे रशियन इंजन में बहुत सारे इंजन है जिसमें एक टर्बो पंप है और उससे चार नोजल क्यों निकल रहा है, कारण वही है कि जितना बड़ा आप इंजेक्टर प्लेट बनाते हैं कंबस्शन इंस्टेबिलिटी बैंड बजा देती है। कंबस्शन इंस्टेबिलिटी के मामले में गॉड माना जाता है एफ वन को, क्योंकि एफ वन का ये बड़ा इंजेक्टर प्लेट को वो लोग मैनेज कर ले रहे थे, उसके अंदर बैफल डाल डाल के, लाइक उसके अंदर सी फोर लगा के फोड़ के देखना पड़ा उनको कि कैसे उसको स्टेबलाइज करें। बहुत आ, मतलब समझिए बहुत सीरियस समस्या होता है कंबस्शन इंस्टेबिलिटी। लेकिन आज के टाइम में यानी कि 2010 के बाद से ये दिक्कत नहीं है, क्योंकि हर कंपनी हर तरह का सोल्यूशन टेस्ट किया जा चुका है, मतलब हम कर लेंगे, हम संभाल लेंगे। फिर हुआ कि इनका टर्बो पंप का फेलियर बार बार आ रहा था और ये एक्सपेक्टेड था क्योंकि टर्बो पंप ये रशियन Design को लिया और बोलते एक काम करते इसको बहुत बड़ा कर देते हैं। अब कर तो दोगे लेकिन बैंड बच जाएगी टर्बो पंप की, भैया उसका आरपीएम लिमिटेड है, उस पर कितना टॉर्क आप दे रहे हो वो सब लिमिटेड है, आप बढ़ाने का बढ़ा दो लेकिन टर्बाइन ब्लेड जो है वो टूटने लग जाएगा अगर आप करने लगोगे। फिर ओवर हीटिंग, मतलब कि ये काम कर रहा है, टेस्टिंग हो रहा है, टेस्ट एंड में चल रहा है, लेकिन बहुत ज़्यादा ओवर टेम्परेचर आ रहा है, यानी कि इसको भरोसेमंद तरीके से नहीं इस्तेमाल किया, ये सब हो रहा था। और घुमा फिरा के जितने लोगों का एनालिसिस है, क्योंकि ये कंपनी बहुत सीक्रेटिव, मतलब स्पेसएक्स तो खुला दिखा रहा है, यहाँ पे एक भी चीज़ नहीं दिख रहा है। तो टोटल एनालिसिस मैंने नीचे एक बंदे का बहुत अच्छा बहुत डिटेल ब्रेकडाउन दिया हुआ है, उसको देख लीजिएगा, बहुत चीज़ सीखने को मिलेगा। तो इनका हिसाब आ रहा है कि ये जो सिंगल पंप से दोनों चीज़ करना चाह रहे हैं और इतने हाई पावर इंजन में, जो कि मतलब समझिए मर्लिन को बच्चा लगने लगे कि भाई मर्लिन तुम अभी बच्चे हो, ये बहुत ज़्यादा उम्फ के साथ काम करे, तो उतना उम्फ को चलाने के लिए टर्बो पंप बोल रहा है भाई हम नहीं चला पाएंगे, क्योंकि इंजेक्टर प्लेट का जो कंबस्शन इंस्टेबिलिटी होता है ये सॉल्व किया जा चुका है, एफ वन में भी सॉल्व किया जा चुका है, ऑलमोस्ट जितने भी ढंग के बड़े रॉकेट है सब में ये दिक्कत होता है, सबको सॉल्व कर लिया गया है। तो वो इंजीनियरिंग को थोड़ा टाइम लगे लेकिन थोड़ा हाथ पैर मार के सॉल्व कर लेंगे। लेकिन टर्बो पंप इतना बड़ा, इतना तगड़ा टर्बो पंप कहीं है ही नहीं। और यही सोच ली कि इसी के आसपास का पावर का रैप्टर है, तो रैप्टर में दो टर्बो पंप लगा रहे हैं भैया, एक तुम सिर्फ हाइट मीथेन संभालो, तुम सिर्फ ऑक्सीजन संभालो, क्योंकि ये इतना ज़्यादा एनर्जी खाता है। तो यहाँ पे ये हुआ, ठीक है, लेकिन यहाँ गधे नहीं बैठे हैं, मतलब blue origin गधे नहीं है, तो क्यों दिक्कत हो रहा है? दिक्कत हो रहा था कि पुअर मैनेजमेंट, और ये बात क्लियर कट आने लगा कि अराउंड अर्ली टू थाउजेंड, ये मतलब ये ट्वेंटी फिफ्टीन के आसपास की पार्ट्स थे ही नहीं इनके पास, मतलब इंजीनियर्स बैठे हुए हैं लेकिन पार्ट्स का सप्लाई चेन इतना अच्छा से नहीं बना हुआ था कि जब देखो तब ये हार्डवेयर पुअर हो गए, यानी इनएफिशिएंट हार्डवेयर टू बिल्ड। अब जब बना ही नहीं सकते तो टेस्ट कैसे करेंगे, ट्रबल शूट कैसे करेंगे और इटरेटिव डेवलपमेंट कैसे करेंगे। यानी कि फाल्कन नाइन के केस में देख लीजिए, मर्लिन के केस में देखिए, रैप्टर के केस में देखिए, हार्डवेयर के मामले में Elon Musk पानी की तरफ पैसा बहाता है, बनाते जाओ बनाते जाओ बनाते जाओ। जैसे अभी आप सीधा एग्जांपल देखिए कि स्टार बेस में जितने रॉकेट्स बन रहे हैं उसमें से इक्का दुक्का भी अ, अ, मतलब नहीं उड़ने वाला है, लेकिन बना रहे हैं, टेस्ट कर रहे हैं, फेंको, बना रहे हैं, टेस्ट कर रहे हैं, ये अच्छा हो गया, चलो ठीक है इसको निकलो, इसको फेंको, फिर दूसरा बना रहे हैं, फटाफट। ये करना ही पड़ता है आपको। अ, मतलब बोल रहे हैं ना, सिर्फ बचकाने लोग का ये निशानी होता है कि हम बनाएंगे ये काम करेगा, ऐसा कभी नहीं होता रियल लाइफ में। आप बनाओगे फेल होगा, क्या फेल हुआ, अच्छा ठीक है इसको इंप्रूव करो। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे कि जब स्पेस शटल के लिए मेन इंजन बनाया जा रहा था, वो इंजन का जब आप इग्निशन कर्व देखेंगे कि क्या क्या कैसे कैसे इग्नाइट करते हैं, कैसे कैसे वाल्व खोलते हैं, बहुत तिगड़म है। तो आप सोचो ये तिगड़म आया कैसे, बार बार इंजन फोड़ के, मतलब उन्होंने खोला वाल्व खोला इंजन बूम, अच्छा ठीक है ये नहीं कर सकते, चलो सबसे लोएस्ट फिर भी इंजन बूम हो गया, अच्छा चलो ठीक है ये भी नहीं कर सकते, रैंप करो, हाँ मतलब ट्रायल एंड एरर, तभी जाके 1970 में वो लोग क्रैक कर पाए, और कोई ऑप्शन ही नहीं था। आपको बनाओ, बूम हो जा रहा है, क्यों बूम हो रहा है उसको सॉल्व करो, ठीक हुआ। रैप्टर के साथ भी यही किया गया, मर्लिन के साथ भी यही किया है, यहाँ पे ये कर ही नहीं पाए, बजट ही नहीं था, और मतलब पार्ट्स, मतलब पैसा के मामले में कमी नहीं, बजट होता ना कि अरे इंजेक्टर को मतलब 10 पीस ऑर्डर करना है तो जो भी आपका मैनेजर उसको समझ होना चाहिए, 10 मांग रहा है ना भैया शांति से 30 ऑर्डर करो तो ये फोड़ ही देगा, हाँ फूटा ना लो 10 और, ये, ये मैनेजर का काम होता है, मैनेजर का यही जॉब होता है कि जो आपसे मांग रहे हैं उससे मतलब आप थोड़ा बफर रखो, थोड़ा तैयारी रखो। तो ये ना होने के कारण ये कंपनी मतलब ऐसा हो गया कि इनके पास काम करने का था ही नहीं, इंजन्स थे ही नहीं, मतलब ये काफ़ी टाइम आइडलिंग हो गया, काफ़ी टाइम बग फिक्सिंग नहीं कर पाए, काफ़ी टाइम इटरेटिव डेवलपमेंट नहीं कर पाए, इसीलिए टाइमलाइन जो आराम से हो जाना चाहिए 2017 में नहीं तो 2018-19 तक में तो हो ही जाना चाहिए था, वो मतलब टाइम खाने लग गया। ये इनका मैनेजमेंट का बहुत गंदा निशानी था कि आ, मतलब ऐसा कभी नहीं हो चाहिए कि इनसफिशिएंट हार्डवेयर, और भी जब आपका Jeff Bezos आपका बैंक बैलेंस भर रहा है वो तो होना ही नहीं चाहिए, लेकिन हो गया। तो बात करते हैं भविष्य में क्या होने वाला। तो ये समझना बेहद ज़रूरी है कि ULA के पास बहुत सारा डिफेंस कॉन्ट्रैक्ट है। डिफेंस कॉन्ट्रैक्ट का ये मतलब होता है कि आप उसको घोटाला नहीं कर सकते, आपको उसे लॉन्च करना ही पड़ेगा, अगर नहीं करेंगे तो आप पे इन्वेस्टिगेशन बैठा दिया जाएगा कि आप क्यों फेल कर गए हैं। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि ULA के लिए बैंड बजी पड़ी है कि उनको लॉन्च करना ही है। अभी मतलब जो ULA के CEO हैं टोनी ब्रूनो, उनका कहना है कि हमने देख लिया है blue origin के पास, और उनका अभी का रिपोर्ट है कि वो दे देंगे इंजन, और इस साल के अंत तक में टेस्टिंग ज़रूर हो जाएगी, बाद में फाइनल लॉन्च मतलब जो स्पेस फोर्स का फाइनल लॉन्च है वो बाद में किया जाएगा, लेकिन गाड़ी खुल जाएगी। तो ULA को समझिए ये ज़रूरी है कि ULA दे। फिर blue origin के नज़र से देखें या Jeff Bezos के नज़र से देखें, Jeff Bezos स्टारलिंक का कंपटीटर बनाना चाहता है जिसे वो केपलर कह रहा है। वो लियो कॉन्स्टेलेशन, जैसा कि आपका Elon Musk का कॉन्स्टेलेशन है स्टारलिंक्स का, वैसे केपलर का बनेगा। अब बात है उसको लॉन्च करने के लिए रॉकेट ढंग के होने चाहिए, ढंग के रॉकेट नहीं है तो वो आप कर ही नहीं सकते। इसीलिए जितनी भी सैटेलाइट मोबाइल फ़ोन कंपनी है, सैटेलाइट डेटा कम्युनिकेशन कंपनी बनती है, सब फेल हो जाती है, क्योंकि रॉकेट ही लूट लेता है उनको। तो स्पेस एक्स अफोर्ड कर सकते हैं, उनका खुद का रॉकेट है। यहाँ पे भी वही कर रहे हैं, खुद का बनाएंगे, लेकिन अभी वैसा कर नहीं सकते क्योंकि न्यू ग्लेन जो इनका खुद का रॉकेट हुआ है स्टार्ट टू फिनिश ये करेंगे, वो अभी सिर्फ CG है, अभी ये रियल नहीं है, हकीकत नहीं है, कुछ नहीं है ये। तो ये समझना जरूरी है कि इनको ये इंजन सॉल्व करना है, ये इंजन से वल्कन को उड़ाना है, जब हो जाए तब जाके गाड़ी आगे बढ़ेगी। और नासा के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, नासा कभी भी ऐसा नहीं होना चाहिए कि सिर्फ स्पेस एक्स हो। और काफ़ी लोग का मैंने कमेंट्स पढ़ा है, उसमें देख के समझ में आ रहा है कि लोग के पास ये समझ नहीं है कि जैसे आज आप लोग कह रहे हो, बूबू कर रहे हो कि ये बोइंग नौटंकी कर रहा है, बोइंग ही वो कंपनी था जो सैटर्न फाइव का मतलब समझिए कोर लॉजिक्स बनाया है, वो टाइम पर डिलीवरी किया तभी जाके चांद तक जा पाए, तभी जाके बोइंग का इतना बड़ा नाम है कि वो एरोस्पेस इंडस्ट्री का दादा है। उसने दादाजी वाला काम किया था लेकिन उसके बाद फिसल गया। तो जैसे आप स्पेस एक्स को आज करो कि बम बम है, टाइम पे डिलीवरी दे रहा है, सब चीज़ बल्ले बल्ले चल रहा है, ज़रूरी नहीं कि आने वाले पचास साल में भी वो वैसा ही रहे। वो आराम से हो सकता है कि जैसे मान लो Elon Musk का डेथ होता है, उसके बाद कंपनी फुस हो जाती है, सिर्फ प्रॉफिट के पीछे भागने लगता है, नहीं ठीक से काम करते, क्या करेंगे। इसीलिए नासा समझ चुका है कभी भी एक पॉइंट फेलियर नहीं होना चाहिए कि ये लटका तो हम सब लटक गए।
तो नासा को एकदम क्लियर है कि हमें ज़्यादा ऑप्शन चाहिए। ULA से बहुत सारा कॉन्ट्रैक्ट लॉन्च होता है नासा का, तो ULA चाहता है कि भैया वल्कन एक ठो रहे अलग से, दो तीन ऑप्शन रहे तब सब एक दूसरे को मैनेज रखते हैं। कंपटीशन देश के लिए भी बहुत अच्छा होता है, क्योंकि यूएसए के पास अभी दुनिया का one of the most advance space है। बहुत लोग रशिया ना, रशिया के पास कुछ नहीं है, सिर्फ सोवियत यूनियन का बचा खुचा चीज़ है जो वो कंटिन्यूसली चलाते आ रहे हैं, और अमेरिका अपनी बेवकूफ़ी के चलते पिट गया और कुछ नहीं है। और रहा बात अमेरिका पिटने के बाद फाल्कन 9 बना है, ये समझना ज़रूरी है कि यूएसए पिटने के बाद स्पेस एक्स जैसी कंपनी बना है, बाकी सब हम 100 लॉन्च करेंगे, स्पेस एक्स हम 100 लैंडिंग कर चुके हैं, आप आओ हमारे लेवल पर तब हम बात करेंगे। तो ये समझना ज़रूरी है कि एक देश कभी भी ऐसा नहीं होना कि सिर्फ हमारे पास एक है, अरे हमारे पास बहुत सारे घोड़े हैं, हम मैनेज कर लेंगे, आप लोड ना लें। ज़रूरी है कंपटीशन, ज़रूरी है, more competition equal more better. ये कभी भी ऐसा कभी आप नहीं सोचिए, कभी ना ऐसा चाहिए कि कभी भी एक फील्ड में एक ही हो, क्योंकि जैसे एग्जांपल दो पर्सनल लाइफ में जियो था, मैं खुश था जियो फाइबर से, लेकिन जियो फाइबर लूट रहा था, अपलोड स्पीड में लूट रहा था कि, कि 10% हम अपलोड स्पीड देंगे, भाई ये क्यों था, नहीं हम देंगे, करो क्या, कोई कंपटीशन नहीं था। जैसे ही एयरटेल फाइबर आया, भले मेरे जगह नहीं पहुंचा, लेकिन एयरटेल फाइबर आया, जियो को दिखा रहे यार ये लोग तो अब हमारा बैंड बजा देगा, तो अच्छा हो गया सर्विस। तो ये समझना ज़रूरी होता है, कभी भी ऐसा नहीं होना चाहिए कि स्पेस एक्स स्पेस एक्स ही है और कुछ नहीं हो, वो कभी भी नहीं एक्सेप्ट किया जाएगा। तो यूएसए और नासा दोनों चाहता है कि ब्लू BE-4 engine चले। आप भी चाहते हो, अगर आप, अ, मतलब ऑर्बिट को अच्छा से डेवलप होते हुए देखना चाहते हो तो आप चाहोगे कि blue origin चले, blue origin ग्रो करे, क्योंकि आने वाले टाइम में जितना समस्या आएगा, जितना उसके लिए हमें औजार चाहिए होगा, एक औजार पे अगर आप भरोसा करोगे आप घूम फिर के फिर वहीं पहुंच जाओगे। अब वो नहीं, अगर उसका मूड हुआ काम करने का, वो बोले नहीं हम चार्ज करेंगे बहुत ज़्यादा, क्या कर लोगे आप, जो कि हुआ है। रशिया यही कर रहा था कि, अ, मतलब अपना पुराना आदम जमाने का रॉकेट में ल-, ल-, सीट का प्राइस बढ़ाते जा रहे थे, करते क्या नासा, नासा के पास तो कोई और ऑप्शन था ही नहीं। तो इसीलिए हर हालत में आप मनाइए कि blue origin डिलीवरी दे दे इंजन का, वल्कन सक्सेसफुल हो जाए, तब जाके स्पेस का डेवलपमेंट होगा और ये न्यू ग्लेन धीरे धीरे आगे आ जाए। हर मामले में आप चाहोगे ये सबका भला होगा कि अगर कंपटीशन बढ़ जाता है इस स्पेस में तो। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन BE-4 engine के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा हो, कुछ सीखने मिला हो, कुछ समझ में आया हो। अगर ऐसा है लाइक कर दे, दोस्तों शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलेगा कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।